देश भर में इन दिनों चुनाव प्रचार में नेता बेरोजगारी, शिक्षा, नौकरी को मुद्दा बनाकर वोट मांग रहे हैं। वहीं Jamshedpur में नौकरी के नाम पर धोखाधड़ी का मामला सामने आया है। बता दें, केंदा डीह की रहने वाली दो युवती पटमदा प्रखंड के चड़कपाथर गांव की छह बेटियों को काम दिलाने के नाम पर अपने साथ ले गई, जहां उनसे दिल्ली में घरों में नौकरानी का काम कराया जा रहा है। वहीं मामले में सभी युवतियों ने जैसे तैसे करके इसकी जानकारी अपने परिवार को दी, जिसके बाद परिवार वालों ने जुगसलाई विधानसभा क्षेत्र से विधायक रामचंद्र सहित से मुलाकात की और लड़कियों को वापस लाने की गुहार लगाई।
নিয়ে গেছে আমাদের গ্রামের নকরি দিব বলে আর ছেলেগুলাকে লেগে মারপিট করছে এথা ওথা কাজ দিচ্ছে কাম করতে পারছে না ছানাগুলা রইতে মানছে নাই। ছেলেগুলা ফোন করে বলছে আমরা নিয়ে যাও নাই তো আমরা মরে যাব।
কোথায়
নিয়ে গেছে আমরা বুঝতে পারিনি।
ও ছেলেগুলো ফোন ফান নাই করে?
ফোন নম্বর টম্বর নাই ওদের কাছে কিছু।
কত ছেলা গেছে কত বেটিছা গেছে?
পাঁচটা বিটি ছেলে গেছে।
আর ছাড়
ছানা নাই
লড়কা নেই।
লড়কা নাই। বিটি ছেলে নিয়ে গেছে।
কি বলে?
নকরি দিব বলে।
আর কোন কোন গাঁ থেকে গেছে লোক?
সড়ক পাথর।
সড়ক পাথর।
হ্যাঁ।
नर्सिंग होम में काम दिलाने के नाम पर दिल्ली ले जाती है और ये लोग उनके बातों पर विश्वास करके और रोज़गार की आशा में दिल्ली चली जाती है और दिल्ली जाने के बाद लड़की को असलियत पता चलता है कि हमको नर्सिंग होम या हॉस्पिटल में काम नहीं दिला के किसी और के घर में दाई का काम यानी बर्तन मांजने का, कपड़ा धोने का कई प्रकार के काम कराए जा रहे हैं और जब ये लोग काम करने के लिए तैयार नहीं हो रहे हैं तो लड़कियों के साथ मारपीट किया जा रहा, दुर्व्यवहार किया जा रहा, जो बहुत ही गंभीर विषय है। हमें लड़की के परिजनों को आश्वस्त करना चाहते हैं। जिला प्रशासन के प्रमुख उपायुक्त पूर्वी सिंहभूम से एसएसपी पूर्वी सिंहभूम से बातों को रखेंगे और जल्द से जल्द जो छह लड़की है उन लड़की को वापस ला करके उनके घर पहुंचा करके उनके परिजनों को सौंपने के लिए हम बात करेंगे।
फिलहाल विधायक रामचंद्र ने मामले में आश्वासन दिया है कि जल्द ही लड़कियों को वापस लाया जाएगा। वहीं नौकरी के लिए पलायन और बंधक कोई नई बात नहीं है। अब मामले में देखना यह होगा कि Jamshedpur की बेटियों को सकुशल लाना विधायक जी के लिए कितनी बड़ी चुनौती बनता है। Punjab Kesari Tv के लिए Jamshedpur से इंद्रजीत सिंह की रिपोर्ट।